नमस्कार दोस्तों, अ, मैं वापस हूँ आपके सामने एक छोटी सी वीडियो को लेकर। जब मैंने अपनी पहली वीडियो अपलोड की थी NDTV के बैन के ख़िलाफ़, वो एक जेन्युइन रीज़न था जो कि मुझे लगता था कि वो गलत हो रहा है, क्योंकि एक सही चैनल जो सही न्यूज़ देता है और जस्ट because वो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ है, उसको बैन करना is not a part of democracy. So उसके ख़िलाफ़ मैं जेन्युइनली चाहता था कि जो मेरे व्यूज़ हैं मैं उसको वापस रखूँ, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से भक्त जो हैं, Modi Bhakts, इन लोगों ने रिप्लाईज़ किए और कुछ लोग कमेंट्स कर रहे थे, मुझे गालियाँ दे रहे थे, उसने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि मैं कुछ और फैक्ट्स धीरे धीरे आपके सामने लाऊं और आपको बताऊं कि किस तरीके से जो Modi गवर्नमेंट है वो गलत काम करती है और पब्लिसिटी लेती है। सो uturns की हम बात कर रहे थे लास्ट वीडियो में, जिसमें मैंने कहा था कि Modi गवर्नमेंट काफ़ी जगहों पे यू टर्न ले चुकी है और वो आगे भी यू टर्न लेने के चक्कर में रहती है। कुछ एग्जांपल्स मैंने कलेक्ट किए हैं और बिल्कुल फैक्ट्स हैं, आप उसको रिसर्च कर सकते हैं गूगल पे, न्यूज़पेपर्स में, और जहाँ पर भी आपकी नॉलेज आए वहाँ तक आप उसको टेस्ट कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे भक्तों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि अपना दिमाग लड़ाएं और सोचें जो मैं इस समय कह रहा हूँ उसका क्या मतलब है। सो, जैसे कुछ uturns हम बात कर रहे थे, सबसे पहला यू टर्न तो अभी हम करेंसी नोट्स को देखकर ही कह सकते हैं कि 2014 में BJP बिल्कुल ख़िलाफ़ थी कि नोट्स को रिप्लेस किया जाए, पुराने 500 के नोट्स को रिप्लेस किया जाए, जिसके लिए मीनाक्षी लेखी जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और आप सबने वो वीडियो देखी होगी, बहुत ही वायरल वीडियो है, आप उसे ढूंढ सकते हैं किसी भी यूट्यूब चैनल पे। और अब दो साल बाद न जाने ऐसा क्या बदला जिसमें वो एक मास्टर स्ट्रोक हो गया। इसके अलावा जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कुछ uturns जो बिल्कुल ही थूक कर चाटने के बराबर हैं, जैसे 10 साल BJP जीएसटी के ख़िलाफ़ रही और अब उसे रामबाण बता रही है। ब्लैक मनी सब बाहर थी और उसे लाने के वादे थे और हर खाते में 15 लाख रुपए देने की बात थी, वो एक राजनीतिक जुमला साबित हुआ। इसके अलावा जब यूएस के साथ मनमोहन Singh की न्यूक्लियर डील हुई थी तो BJP उसके सख्त खिलाफ थी और उसको स्क्रैप करना चाहती थी, उसमें मॉडिफिकेशन चाहती थी, पर गवर्नमेंट में आने के बाद वो उनकी खुद की एक उपलब्धि हो गई है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में 370 धारा बंद करने की बात कर रही थी BJP और गवर्नमेंट में आने के बाद कश्मीर में उन्होंने साझी सरकार बनाई है और 370 पे बात करने को राजी नहीं है, धारा 370 एज it is है। इसके अलावा बांग्लादेश के साथ जो यूपीए सरकार की एक स्कीम थी लैंड बाउंड्री के लिए, जो बॉर्डर बाउंड्री बनाने की बात हो रही थी, उसके ख़िलाफ़ थी BJP सरकार और मिस्टर Modi बहुत ही वोकल थे उसके ख़िलाफ़। और अब 2014 में गवर्नमेंट बनने के बाद उसको उन्होंने बिल्कुल ऑफिशियली डिक्लेयर किया और उस पर काफ़ी काम भी किया है।
गवर्नमेंट में आने से पहले जब अन्ना आंदोलन चल रहा था और कहा जा रहा था कि सभी पार्टीज़ की जो डोनेशंस है वो आरटीआई के अंडर आनी चाहिए, राइट टू इन्फॉर्मेशन, उस समय कांग्रेस इसके ख़िलाफ़ थी और इसको काफ़ी भुनाया था BJP ने कि कांग्रेस अपने आप को आरटीआई के अंडर नहीं लाना चाहती और BJP उस समय इसका साथ दे रही थी और जब सेंट्रल पावर में आई तो अब वो उसके ख़िलाफ़ हैं, अब वो भी नहीं आरटीआई के अंदर आना चाहती। इसके अलावा और भी यू टर्न है BJP का मैनिफेस्टो। Delhi इलेक्शन से पहले BJP के नेता Delhi को स्टेटहुड दिलाने के लिए मैनिफेस्टो में लिखते हैं और हारने के बाद जो भी सिचुएशन है वो सबके सामने है, मुझे उस पर ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। आधार कार्ड जिसको BJP ने ऑफिशियली कहा था कि इसको पार्लियामेंट का अप्रूवल नहीं है और जैसे ही वो सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी आधार कार्ड को स्क्रैप कर दिया जाएगा, ये स्कीम बिल्कुल बंद कर दी जाएगी। और आज की डेट में जब आधार कार्ड एक सक्सेसफुल ऑप्शन है तो Modi सरकार उस पर वाहवाही लूट रही है कि इससे जो मनी डिस्ट्रीब्यूशन में फ़ायदा हो रहा है, यूआईडी स्कीम जो उनकी है उस पर वो लोग बात करना चाह रहे हैं, इसमें उनको कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आती। इसके अलावा गंगा की सफाई तीन साल का वादा किया था उमा भारती जो कि BJP की हैं और आज़ाद अब सेंट्रल गवर्नमेंट में बनने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट देती है कि मिनिमम 18 साल चाहिए, सो एक और यू टर्न। लिस्ट बहुत लंबी है और मैं आपके साथ जितनी जो लिस्ट है उसको शेयर तो नहीं कर सकता, पर मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ और भक्तों को ख़ास तौर पे मैसेज देना चाहता हूँ कि भक्तों से मुझे कोई दुश्मनी नहीं है, भक्त किसी की भी बनिए। आप देशभक्ति की बात करते हैं और जो भी आपके ख़िलाफ़ जाता है, जो भी Modi के ख़िलाफ़ बोलता है, आप उसको देशभक्त से देशद्रोही बना देते हैं। तो मुझे ये नहीं समझ आता, तीन साल पहले Modi की सरकार नहीं थी और अब भारत को आज़ाद हुए सत्तर साल होने वाले हैं, तो उससे पहले आप लोगों की जो देशभक्ति है वो कहाँ थी? जो देशभक्त लोग हैं उनको एक गुंडे की ज़रूरत नहीं होती या फिर अमित शाह जैसे तड़ी पार की ज़रूरत नहीं होती अपनी देशभक्ति दिखाने के लिए। मेरी वीडियोस पे कमेंट करते हैं कि बीफ के ख़िलाफ़ है, मुझे पर्सनली मैं बीफ नहीं खाता और ना ही मैं इसमें कोई इंटरेस्ट रखता हूँ और मुझे कोई एतराज़ नहीं है अगर कोई बीफ खाए, कुछ भी खाए, वो उसकी पर्सनल लाइफ है, तो उसका भी मैं जवाब देना चाहूँगा। इसके अलावा सब कुछ आपके सामने है, बस ज़रूरत है भक्तों को अपनी भक्ति छोड़कर आंखें खोल के सच्चाई को देखें और अगर इसके ख़िलाफ़ कोई जवाब है और इसके ख़िलाफ़ अगर आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन है, फील फ्री टू कमेंट। पर ये वो बातें हैं जो कि पब्लिक डोमेन में ऑलरेडी हैं और कहाँ कहाँ पर Modi सरकार ने थूक कर चाटा है, ये सब सबके सामने है। मुझे शायद ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, आप इंजॉय कीजिए, आपको भक्ति मुबारक हो। और जिस तरीके से कुछ लोग मुझे आम आदमी पार्टी से आप टाट कह रहे हैं और कुछ कांग्रेसी कह रहे हैं, तो मैंने जैसे पहले भी कहा मैं किसी पार्टी से रिलेटेड नहीं हूँ, पर आप टाट से जिस तरह आपसे आप टाट बनता है सो BJP का बास्टर्ड बनता है, तो आप अपने नाम को जस्टिफाई मत कीजिए। धन्यवाद, बाय।